हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो की सेटिंग में माई कॉन्टैक्ट्स और माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट की इस सेटिंग के बारे में, दोनों के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। ये जो दोनों सेटिंग बीच में है, ठीक है। तो ये दोनों सेटिंग जो है बहुत ही खास होती है, इनका यूज़ करना आपको ज़रूर आना चाहिए, ठीक है। और आप इसे जो है यूज़ करेंगे तो आपको भी जो है इसमें फ़र्क देखने को मिलेगा, ठीक है। और चलिए यहाँ पे वीडियो को आगे बढ़ाते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले तो मैं आपको व्हाट्सएप की स्टार्टिंग से बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको व्हाट्सएप ओपन करना है, इसके बाद आपको थ्री डॉट का ऑप्शन ये वाला सबसे ऊपर सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको सेटिंग के ऊपर टैप करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट का ऑप्शन टैप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको प्रोफाइल फोटो पे टैप करना है। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आप मेरा जो है यहाँ पे माई कॉन्टैक्ट पे सिलेक्टेड है, ठीक है। यहाँ पर जो है मैं आपको फर्स्ट और लास्ट सेटिंग के बारे में आपको पता ही होगा, फिर भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पर एवरीवन पे अगर आपका टिक मार्क लगा रहेगा तो आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फोटो कोई भी देख पाएगा, ठीक है, जब भी वो आपका नंबर सेव करेगा। तो अगर आप नोबडी पे सिलेक्ट करते हैं तो नोबडी से करने से होता क्या है कि आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फोटो कोई भी नहीं देख पाएगा। ये आपको दोनों सेटिंग अच्छे से पता होगी। अब यहाँ पर दोस्तों माई कॉन्टैक्ट पे ऑप्शन पे सिलेक्ट करने से होता क्या है, यहाँ पर कैमरा थोड़ा सा ब्लर हो रहा है बार बार, तो यहाँ पर ये माई कॉन्टैक्ट पे सिलेक्ट करने से होता क्या है कि जिस किसी का भी नंबर आप सेव करेंगे सिर्फ वही लोग आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो देख पाएंगे, ठीक है। अदरवाइज़ मान लीजिए कि आपने किसी का नंबर सेव नहीं किया है, ठीक है, और किसी अदर पर्सन ने आपका नंबर सेव कर लिया है, ठीक है, तो वो पर्सन जो है आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो नहीं देख पाएगा माई कॉन्टैक्ट पे सिलेक्ट करने से, ठीक है। मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि मान लीजिए कि एक अदर पर्सन है, ठीक है, उस पर्सन का नंबर जो है मोबाइल नंबर आपने सेव नहीं किया है, लेकिन उसने आपका मोबाइल नंबर सेव कर रखा है, ठीक है, तो वो आपके व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो नहीं देख पाएगा जब तक आप उसका नंबर सेव नहीं कर लेते, ठीक है। ये माई कॉन्टैक्ट्स में सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है प्रोफाइल फ़ोटो की। और यहाँ पर जो है माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट, ठीक है, तो ये जो है कुछ सेटिंग इस तरीके से होती है। ये सभी के सभी आपके जो है वो सभी कॉन्टैक्ट्स हैं जिनके नंबर आपने सेव कर रखे हैं, ठीक है। ये आपके कॉन्टैक्ट ये गैलरी का खुल जाता है व्हाट्सएप में, ठीक है। अब मान लीजिए कि मैं यहाँ पर जो है ये जैसे कि ए के बी लिखा हुआ है, ठीक है, ये वाला कॉन्टैक्ट मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, इस पर राइट क्लिक लग जाएगा। राइट क्लिक लगाने के बाद ये सबसे नीचे एक और राइट क्लिक का निशान है ग्रीन कलर में, इसे आपको ज़रूर टैप करना है इस तरीके से, ये अपडेट हो जाएगा और ये वन कॉन्टैक्ट एक्सक्लूडेड हो चुका है, ठीक है। अब इससे होता क्या है मैं आपको बताता हूँ। जितने भी फ़ोन गैलरी में आपने मोबाइल नंबर सेव कर रखे हैं, ठीक है, वो सभी के सभी आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो देख पाएंगे, ठीक है, सिर्फ जो है इस नंबर को छोड़ के, क्योंकि ये मैंने जो है सिलेक्ट कर लिया है। आप चाहे तो मल्टीपल नंबर पे जो है टिक मार्क लगा सकते हैं इस तरीके से, और लास्ट में जो है राइट क्लिक लगाना मत भूलिएगा इस तरीके से, ठीक है। तो जितने भी नंबर पर आपने राइट क्लिक लगाए हैं रेड कलर से, वो सभी के सभी आपके व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो नहीं देख पाएंगे, ठीक है, आपने अगर नंबर सेव कर रखा है तब भी, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है आप मेरी बातें ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग कुछ इस तरीके से काम करती है, जिन पे राइट क्लिक लगाए हैं रेड कलर में वो नहीं देख पाएंगे आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो, बाकी सभी कॉन्टैक्ट्स जो है आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो देख पाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो है आपको दोनों तरीके ये समझ में आ चुके होंगे, ठीक है। और ये जो है सेव करे हुए ऑप्शन में भी आप नहीं दिखा सकते, ये माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट होता है, ठीक है। और ये माई कॉन्टैक्ट्स में क्या होता है कि जितने भी नंबर आपने सेव कर रखे हैं सिर्फ वही आपकी व्हाट्सएप की प्रोफाइल फ़ोटो देख पाएंगे, बाकी कोई अदर पर्सन अगर आपका नंबर सेव कर भी लेता है, ठीक है, वो नहीं देख पाएगा जब तक आप उसका नंबर सेव नहीं करते हैं अपने फ़ोन में, ठीक है। तो ये दोस्तों I hope कि आपको इस वीडियो में दी हुई जानकारी अच्छे से समझ में आई होगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और इस सेटिंग का ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। और ये जो सेटिंग है अपडेट होने में करीब जो है थोड़ा सा दो तीन मिनट का टाइम लगता है। अगर यहाँ पर आप जो है माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट या माई कॉन्टैक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं और अगर आप जो है तुरंत ही ये प्रोसेस करके देखते हैं तो थोड़ा सा दो तीन मिनट का वेट कीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए किसी का नंबर आपने सेव कर रखा है उसको कट कर दीजिएगा और ये सेटिंग जो है थोड़ी सी चेंज करके देखिएगा और अपना व्हाट्सएप जो है क्लियर करके देखिएगा, ठीक है। इस तरीके से मिनिमाइज़ करके इसे क्लियर करके इस तरीके से देखिएगा, दो, दो तीन मिनट का जो है समय दीजिएगा, क्योंकि जो है अपडेट होने में सेटिंग को थोड़ा सा टाइम लग जाता है व्हाट्सएप में। मैंने खुद ये यूज़ करके देख रखा है, तो इस सेटिंग को ज़रूर यूज़ करिए और फ़र्क फिर आप खुद ही देखिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी नई जानकारी के साथ।